जो अपना एग्जाम इस बार अक्टूबर 2023 में देने वाले हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ी अपडेट दी गई है इस नोटिस के अंदर, जो कि आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। आप सभी को थ्योरी एग्जामिनेशन में 5 से 10 नंबर तक का Grace Marking मिल सकता है। जो स्टूडेंट्स कुछ नंबर से फेल होने वाले होते हैं वो भी पास हो सकते हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे मिलेगा Grace Marking, आपको कैसे लिख कर आना होगा। जो आज बड़ी बड़ी अपडेट्स दी गई है वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ। रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना ताकि कोई भी टॉपिक आपसे मिस ना हो जाए। मैं मनीष वर्मा, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल। एनयूएस बोर्ड में भी स्वच्छता अभियान मनाया गया, जिसमें एनयूएस बोर्ड के सभी रीजनल डायरेक्टर्स, अधिकारी, कोऑर्डिनेटर्स सभी ने अपना अपना कंट्रीब्यूशन दिया। और इस अभियान में यह भी कहा गया कि जिस तरीके से हम अपने आसपास से गंदगी साफ करते हैं, सेम इसी तरीके से हम अपने एजुकेशन में से भी वो गंदगी साफ करेंगे कि कोई भी अनपढ़ ना रह जाए। सभी को टेंथ ट्वेल्थ में पास करने का पूरा अधिकार है और इसके लिए एनयूएस बोर्ड सबसे बेस्ट सिस्टम है। और एनयूएस बोर्ड में स्टूडेंट्स के द्वारा जो कम एडमिशन हो रहे हैं, इस पे भी एक लंबी बहस चली। अगर आप ये रिपोर्ट देखोगे, जो कि द टाइम्स ऑफ इंडिया के अंदर भी आ गया है, ये आप रिपोर्ट देख सकते हो, इसके लिंक मैं दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। 2019-20 के सेशन में टोटल लगभग 5 लाख बच्चों ने एनयूएस बोर्ड के अंदर एडमिशन लिया था। एक नजर आप इस चार्ट पर डालिए, 19 और 20 के सेशन में लगभग 5 लाख बच्चों ने एडमिशन लिया। वही रेट गिरता गिरता 22 और 23 के सेशन में ये संख्या 4 लाख तक पहुंच गई और अब ये गिरते जा रही है, 4 से 3.5, 3 लाख, 2 लाख, 2.5 लाख, यानी कि इतने ही बच्चे सिर्फ एनयूएस बोर्ड में एडमिशन ले रहे हैं। इसलिए एनयूएस बोर्ड भी चाह रहा है न्यू एजुकेशन पॉलिसी इंप्लीमेंट हो जाने के बाद क्वेश्चन पेपर को इतना ईजी बनाया जाए और जो आप आंसर शीट में आंसर लिख कर आओगे उसकी चेकिंग भी ज्यादा टफ ना करके उसको फ्लेक्सिबल किया जाए। अगर आप क्वेश्चन छोड़कर नहीं आए हो और क्वेश्चन आपने लिख दिया जैसा भी आपको आंसर आता था क्वेश्चन से मिलता जुलता, तो आपको अटेम्प्ट के भी मार्क्स मिलेंगे, यानी कि चेकिंग में फ्लेक्सिबिलिटी दिखाया जाएगा, ताकि जो एडमिशन का रेट है ये दिन प्रतिदिन बढ़ता जाए और एनयूएस बोर्ड के अंदर भी स्टूडेंट्स एडमिशन ले। और ये बहुत जरूरी है ताकि पासिंग रेट एनयूएस बोर्ड से बढ़े और इसमें हम भी अपना कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं जिससे कि एनयूएस बोर्ड में मैक्सिमम स्टूडेंट्स पास हो सके। यूट्यूब के ऊपर फ्री क्लासेस दे रहे हैं हम, मैराथन क्लासेस स्टार्ट हो चुकी है, कई क्लासेस हो गई है। आप सभी का हॉल टिकट आ चुका है। हॉल टिकट अगर आपने डाउनलोड नहीं किया तो प्लीज डाउनलोड कर लेना। एक प्रॉब्लम आपके हॉल टिकट में ये आई है कि आपका जो एग्जाम सेंटर है वो आपके घर से कोसों दूर है, यानी कई बच्चों के सेंटर तो 70-80 किलोमीटर दूर दे दिए गए हैं, जबकि आपका सेंटर आपके घर के लगभग 5 से 10 किलोमीटर के एरिया में होना चाहिए। और ये बात मैं नहीं, एनयूएस बोर्ड को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कही गई थी कि एनयूएस बोर्ड अपने एग्जाम सेंटर स्टूडेंट्स के घर के आसपास लगभग 10 किलोमीटर के एरिया में रखे, जिससे कि स्टूडेंट्स को कोई दिक्कत ना आए। अगर आपका भी एग्जाम सेंटर आपके घर से बहुत दूर आ गया है, प्लीज मुझे कमेंट्स करके बताएं ताकि आपके इस प्रॉब्लम को एनयूएस बोर्ड के सामने रखा जाए, ताकि आने वाले स्टूडेंट्स को कोई दिक्कत ना आए। और इस बार जो आपके साथ प्रॉब्लम हुई है, तो एग्जाम सेंटर भी दूर है, टाइम पे इन्होंने बुक्स भी नहीं दिया और बुक्स भी ना देने की वजह से प्रिपरेशन भी नहीं हो पाई है, तो ऐसे में स्टूडेंट्स करे तो करे क्या। अब उसको यही लगता है कि इससे अच्छा तो हम सीबीएसई में रहते या किसी और बोर्ड में ले लेते। अब उनको इसी चीज़ का डर लगने लग जाता है कहीं फेल ना हो जाए। देखो मैं आपसे यही कहता हूँ, मैं हमेशा पूरी कोशिश करता हूँ आपको पास करवाने के लिए।
आपको थोड़ा सा मेहनत करना है आपको पास होने के लिए। आपको एक बार जरूर एनयूएस बोर्ड को बता देना है कि आपको बुक्स मिली ही नहीं है। ये ईमेल एड्रेस है एनयूएस बोर्ड का, आप इस पर मैसेज कर दीजिए जिसको बुक्स वगैरह नहीं मिली है, ताकि एनयूएस बोर्ड के पास ये डेटा पहुंच जाए कि कितने ऐसे स्टूडेंट्स हैं इस बार जिनको बुक्स तक प्रोवाइड नहीं करी गई है, ताकि आपको आपके थ्योरी एग्जामिनेशन में थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी दिखा के आसानी से पास किया जा सके, क्योंकि बुक्स ना मिलने से जिनकी पढ़ाई नहीं हो पाई है, फेल होने का डर सबसे ज़्यादा उन्हीं को है। एनयूएस बोर्ड के एग्जामिनेशन ब्रांच से एक बात पता चली जो आपको मैं अभी बता देता हूँ। सबसे पहले अगर आपने पिछले तीन सालों के जो क्वेश्चन पेपर है आपने एनालाइज कर लिया, आप एक भी क्वेश्चन इस बार के छोड़ कर नहीं आओगे। आपको कोशिश ये करना है कि 2023 के अप्रैल सेशन में, 2022 के अक्टूबर सेशन में और 2019 के अक्टूबर सेशन में जो क्वेश्चन पेपर आया था, आपको एक बार उन क्वेश्चन को अच्छे से एनालाइज कर लेना है। उनमें से क्वेश्चन दो तीन ही रिपीट होते हैं, लेकिन वही क्वेश्चन को घुमा कर दे दिया जाता है, उनकी वैल्यू चेंज कर दी जाती है, उनके एक दो वर्ड चेंज कर दिए जाते हैं, लेकिन क्वेश्चंस वही होते हैं। आपको ये बहुत हेल्प करेगा आपके एग्जाम्स में पास होने के लिए। अगर आपने तीन साल के क्वेश्चन पेपर को अच्छे से एनालाइज कर लिया, आपने अच्छे से उनके आंसर को भी समझ लिया, तो क्वेश्चन चाहे कहीं से घुमा कर आ जाए, आप उनके आंसर जरूर लिख दोगे। लेकिन अगर आपको टाइम मिल जाए तो स्टार्टिंग के पांच, मिड के पांच और लास्ट के पांच चैप्टर्स आपको जरूर उनको रीड कर लेना है। रीड करने से ये होगा कि आपको चैप्टर की थीम भी पता होगी, स्टोरी पता होगा, आप बना बना के लिख पाओगे। अगर मुझे कुछ भी नहीं आता तो मैं बना नहीं पाऊंगा, और बना नहीं पाऊंगा तो आंसर छोड़कर आ जाऊंगा, और जो आंसर छोड़ के आ जाता है उसको एनयूएस बोर्ड के अंदर एक भी मार्क्स नहीं मिलता है। आंसर लिख कर आने का मतलब है आपने पूरी कोशिश करी और उस टाइम पे आपको मार्क्स दिया जाता है। एंड आपको जो मैराथन क्लासेस हम दे रहे हैं ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाला है। मैराथन क्लासेस जरूर देखिए। लेकिन जितने भी अधिकारी जो कॉपी चेकिंग करते हैं, जिनसे भी मेरी बात होती है, उन सभी से एक ही चीज़ पता चलता है कि कुछ तरीके हैं जो टीचर आपके आंसर शीट में देखना चाहता है, और अगर आप उन चीज़ों को ध्यान रखते हो तो मैं कसम से कहता हूँ कि आपको मार्क्स मिलेगा और आप पास भी हो जाओगे, और पास क्या अच्छे मार्क्स भी आपके आएंगे। इस सोशल मीडिया के ज़माने में ये बुक्स ही आपका एक सहारा है जो आपकी नैया पार लगा सकती है। जब आपको लग रहा हो ना कि मेरे से नहीं हो पाएगा, एक बार आप अपने माता पिता का चेहरा देख लो, उनसे बड़ा इस दुनिया में कोई और मोटिवेशन नहीं हो सकता आपके लिए। उनके लिए आपको करना है जिन्होंने आपको जन्म दिया है, और उनको ये गर्व महसूस करवाना है। और आप अपने आप को कमजोर मत समझो किसी से। आपके अंदर वो सारी जुनून है, आपके अंदर हौसला है, ताकत है, बस उसको दिखाना है कि छोटा सा टेस्ट है, ये टेस्ट भगवान हर टाइम आपसे लेते रहते हैं, उसी में से बस इसको एक टेस्ट समझ लीजिए। अब मैं आपको ये बताऊं कि कैसे आपको लिखना है जैसे आपको बताया गया है। देखो, सबसे पहले जब आपको आंसर शीट मिलता है तो उसमें फर्स्ट पेज में होता है ओ एम आर सीट, इसको आपको फिल करना होता है। ये फिल कैसे करते हैं ये आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो आपको आंसर लिखने की स्टार्टिंग इस तरीके से करनी है, जैसे कि सेक्शन ए आपने डाल दिया और आपने क्वेश्चन वन आपने यहाँ पे डाल दिया। एंड इसके बाद अगर दो नंबर का क्वेश्चन आया हुआ है उनका आप दो लाइन में लिख दीजिए, लेकिन जो आपको इंपॉर्टेंट लगे उनको अंडरलाइन भी जरूर कर दो। अगर आप देखोगे तो आंसर इसी तरीके से लिखा गया है, जो आपको पहले आता है उनको आप पहले लिख दो। अब इन्होंने सेक्शन बी की स्टार्टिंग करी तो इन्होंने यहाँ पे सेक्शन बी डाल दिया और इसके बाद क्वेश्चन यहाँ पे लिख के टू द पॉइंट्स में इन्होंने आंसर लिखना स्टार्ट कर दिया।
जब आपको ये लगे कि आपको एक्यूरेट पॉइंट नहीं आता तो आप एक दो तीन चार लिखने की बजाय आप यहाँ पे बुलेट पॉइंट बनाओ, इस तरीके से आप डॉट डॉट लगा दो और आप अपना सिंपल आंसर लिख दो। इससे क्या होता है कि टीचर्स आपके पॉइंट नहीं गिन सकता, टीचर को ये लगेगा आपकी आंसर की जो लेंथ है वो सही है, यानी ठीक ठाक है, मार्क्स मिल जाएंगे। जहां पे आपको एक्यूरेट आंसर पता हो, टू द पॉइंट्स में पता हो, इस तरीके से आंसर टू द पॉइंट्स में लिख दो, जैसे first point, second point, third point, इस तरीके से लिख दो। लेकिन कोशिश आपको हमेशा ये करना है कि आंसर के स्टार्टिंग में ही एक छोटा सा डायग्राम बना देना है। जैसे कि आप इनको देखिए, इन्होंने क्या किया, यहाँ लिख दिया रीजन फॉर इमरजेंसी, इसके बाद इन्होंने तीन पॉइंट्स बना दिया और इन्हीं तीनों पॉइंट्स को भी अंदर एक्सप्लेन कर रहे हैं ये, बस इनको इन्होंने डायग्राम में दिखा दिया। अब टीचर क्या करेगा, वो स्टार्टिंग के इन पॉइंट्स को पढ़ लेगा, अच्छा भाई आप ये कहना चाहते हो, यही तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर टीचर क्या करेगा, आपके आंसर को ऊपर ऊपर से देखकर सिंपल यहाँ पे आपको दे देगा वो पूरे पूरे मार्क्स। क्यों? क्योंकि आपने पॉइंट्स को पहले ही बता भी दिया है और आपने नीचे उसको एक्सप्लेन भी कर दिया है। हमेशा आपको यही करना है, टीचर के पास टाइम बहुत कम होता है, आपके पॉइंट्स को देखते ही आपको मार्क्स दे देता है। First impression is the last impression. Impression आपको इस तरीके से बनाना है, स्टार्टिंग के आंसर में ही टीचर को लगे बच्चा पढ़कर आया, बहुत अच्छा बच्चा, स्टार्टिंग में तीन से चार क्वेश्चन इतने अच्छे लिख दो, आगे का आंसर वो हल्के में चेक करके निकाल दे, आपको मार्क्स भी मिल जाए। तो ये देखिए आप इनके आंसर इस तरीके से इन्होंने पॉइंट्स में डिस्क्राइब किया है। अगर आप सब हेडिंग बना के पॉइंट्स बना सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं बना सकते तो इस तरीके से एक दो तीन चार पाँच छः सात ऐसे ऐसे करके आप पॉइंट्स बना दो। चार नंबर में पाँच पॉइंट, तीन नंबर में चार पॉइंट, दो नंबर में तीन पॉइंट, यानी जितने मार्क्स का क्वेश्चन है उससे एक एक्स्ट्रा पॉइंट आपको लेकर चलना है और इस तरीके से आपको फ्लो चार्ट में आपको आंसर प्रेजेंट कर देना है। अब आपको ये पॉइंट्स कहाँ से मिलेंगे, जो क्वेश्चन में आपसे बोला गया है उन्हीं क्वेश्चन को उठाइए और पॉइंट्स बनाकर उसको एक्सप्लेन कर दीजिए। देखिए किस तरीके से बनाया गया है, सेम ऐसे ही आपको लिखना होता है। ये इजी फॉर्मेट होता है, आंसर लिखने का सबसे अच्छा फॉर्मेट है ये, टू द पॉइंट्स हो, और ये बच्चा हर जगह पे फ्लो चार्ट यूज कर रहा है, आपको ऐसे ही यूज करना है ताकि टीचर को पूरा आंसर पढ़ने के बजाय स्टार्टिंग के ही आंसर पढ़कर सब कुछ समझ में आ जाए। तो ये हो गया थियोरेटिकल के लिए। अब हम बात करते हैं प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स, जैसे कि फिजिक्स हो गया। अब इसमें आपको डेरिवेशन हो गया, फॉर्मूलाज हो गए, एंड जो स्टैटिक पोर्शन है आप उनको तो थोड़ा रट ही सकते हो। अब ये चीज आपको लिखना ही लिखना है तो उनको थोड़ा सा अपने माइंड में डाल लो। आप जरा देखोगे तो इन्होंने सेक्शन ए डाला, आंसर की थोड़ी सी डेफिनेशन दी, एंड इसके बाद इन्होंने फॉर्मूलाज जो डेरिवेशन वगैरह है, जो स्टैटिक पोर्शन है उन्होंने ये रट रखा था, इसलिए इन्होंने आसानी से स्टेप बाय स्टेप इसको लिख दिया। ऐसे ही सेम आपको भी लिखना है, फॉर्मेट आपको यही फॉलो करना है। देखो इन सब्जेक्ट्स में आपके जो फॉर्मूला हो गए, डेरिवेशन हो गया, जो स्टैटिक पोर्शन है, इसका बहुत बड़ा खेल होता है। अगर ये चीज़ आपको याद है, आपने थोड़ा बहुत बना के भी लिख दिया है, उससे मिलता जुलता आपने कोशिश करी है करने की, तो टीचर को ही समझ में आएगा। और आपको हर एक क्वेश्चन के आंसर में डायग्राम तो बना ही देना है, ताकि आप डायग्राम को बनाकर टीचर को आसानी से समझा पाओ कि इस आंसर का मतलब ये है। जैसे कोई वर्क समझा रहे हो, जैसे कोई स्टेप समझा रहे हो, कोई प्रोसेस समझा रहे हो, तो इसमें इस तरीके से आपको आंसर फॉलो करना है। तो ऐसा होना चाहिए आपके लिखने का तरीका। एंड अगर आपके पास बायोलॉजी है तो ये थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स है। इन सब्जेक्ट्स के अंदर टू द पॉइंट्स में अगर आपने उंगली की स्टेप पे सब कुछ याद भी कर लिया तो हर एक पॉइंट को आप बनाकर लिख भी पाओगे, लेकिन आपको पॉइंट्स याद होने चाहिए। अगर आपको पॉइंट्स याद है तो आप इस तरीके से आंसर को एक्सप्लेन कर सकते हो। लेकिन मैं आपसे एक रिक्वेस्ट यहाँ पे कर दे रहा हूँ कि प्लीज़ कोशिश करना कि जो आपने आंसर लिखा है और इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप एंड में जरूर टाइम निकाल के उनको हाईलाइट जरूर कर देना। टीचर पूरे आंसर को नहीं पढ़ता, बस वो वही देखता है जो उसको आंसर चाहिए आपके आंसर शीट में। मान लो पूरे आंसर में ये लाइन सबसे इंपॉर्टेंट है, देखो इस बच्चे ने पेंसिल बकायदा ये लेकर गया था और इसने पेंसिल से इसको हाईलाइट कर दिया, यानी कि 10 मिनट पहले ही आपको अपना एग्जाम खत्म कर देना है और एंड में आपको रिव्यू करना है और हाईलाइट कर लेना है। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स आंसर लिख कर आते हैं और कोशिश हमेशा उनकी यही रहती है कि जितना उनको आ रहा है उतना लिख दो, जो नहीं आ रहा है क्वेश्चन से रिलेटेड बना बना के लिख दो। जैसे कि अकाउंट्स में क्या होता है कि टेबल सही से बना देते हैं, लेकिन जब एंड में कैलकुलेशन की बारी आती है तो यहीं पे बच्चे गलती कर देते हैं और एंड में कैलकुलेशन गलती हुई तो पूरी मेहनत खराब हो गई हमारी। इसलिए आपको आंसर इस तरीके से प्रेजेंट करना है, क्योंकि अब आपके लिए थ्योरी एग्जामिनेशन ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपने अपने टीएमए और प्रैक्टिकल सबमिट करवाई दिए हैं, जिनको मार्क्स नहीं मिले हैं आपको मार्क्स आपका जब फाइनल रिजल्ट आएगा तो उससे पहले ही मिल जाएगा। जैसे ये हमारा स्टूडेंट है अक्टूबर 2022 का, इसको भी मार्क्स नहीं मिले थे, लेकिन जब इनका फाइनल रिजल्ट आने वाला था तो उससे पहले इनको मार्क्स मिल गए। जैसे आप देख सकते हो डेटा एंट्री में भी पूरे मार्क्स मिले, पेंटिंग में पूरे मिले, फिजिक्स में, सब में इनके पूरे पूरे मार्क्स मिले, चाहे प्रैक्टिकल हो या टीएमए हो, इनमें आसानी से मार्क्स मिल जाते हैं। और आप इस तरफ देखिए, देखो जैसे कि पेंटिंग में इनके सिर्फ थर्टीन मार्क्स है, सिर्फ तेरह नंबर है, लेकिन प्रैक्टिकल में इनके मार्क्स है सेवेंटी और टीएम में इनके मार्क्स है six out of six, total इनके हो गए 89 मार्क्स। यानी कि आप अगर इधर के कॉलम हटा देते हो तो इनके सिर्फ 13 मार्क्स है, किसी को बताने में भी मजा नहीं आएगा। लेकिन जब इनके मार्क्स ऐड हो जाते हैं तो बन जाते हैं वो 89। इसलिए आप सभी के लिए टीएमए और प्रैक्टिकल बहुत ज़्यादा जरूरी है। क्या आपको मार्क्स मिले हैं या नहीं मिले हैं, एक बार कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, ताकि आपके लिए मैं जल्द से जल्द आपके मार्क्स अपडेट करवा सकूं। इस वीडियो को सभी जगह शेयर करना। अगर आपने अभी तक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस विद आंसर के साथ डाउनलोड नहीं किया तो पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना। ये पेड नोट्स है हमारे, लेकिन हमने अलग से भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रिपेयर किया हुआ है आप सभी के लिए, उसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। ऑनलाइन क्लासेस हम एक हफ्ते के ले रहे हैं, जिसमें आपको वो सारे क्वेश्चन विद आंसर के साथ प्रिपेयर करवा रहे हैं पर्सनली। ऑनलाइन क्लासेस में चाहो तो आप ज्वाइन हो सकते हो। ये वीडियो आपको कैसे लगी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ऑन कीजिए और हमने अपना जो व्हाट्सअप चैनल बनाया उसमें ज्वाइन हो जाइए, जहाँ पे मैं आपको वीडियोस, नोट्स, अपडेट्स, नोटिफिकेशन सब कुछ देता रहता हूँ। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। आपको अपना टाइम अपने लिए देना है, किसी और के लिए नहीं। अगर आपने आज अपने लिए टाइम दिया तो ये टाइम हमेशा आपका साथ देगा और करियर बना देगा। और अब आपको अपने करियर के लिए जीना है। टेंथ ट्वेल्थ एक बार पास हो गए, डिग्री आ गई हाथ में, फिर जहां मन चाहे लगा सकते हो। कब तक एनएस बोर्ड में पड़े रहोगे? मैं बस यही चाहता हूँ जो यहाँ पे आया है वो पास होकर जाए। मैं प्रभु से यही कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।